Hello friends, welcome to my channel Suraj study planet. आपका मेरे चैनल सूरज स्टडी प्लेनेट में बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए, आज हम बात करेंगे जो भी इंपॉर्टेंट हार्मोन पाए जाते हैं हमारे शरीर में उसके बारे में, उनका जो वर्क है उसके बारे में। तो देखिए, ये जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है उन कैंडिडेट के लिए जो लोग SSC GD का एग्जाम देंगे, जो उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, RAILWAY GROUP D का जो एग्जाम अभी चल रहा है उसका जो लोग एग्जाम देंगे, या ठीक है, और जो लोग RAILWAY RPF का जो लोग एग्जाम देंगे उनके लिए, UPSC IAS का एग्जाम जो लोग देंगे 2019 का प्रीलिम्स, स्टेट PCS का एग्जाम जो कि UPPCS का एग्जाम अभी जो होने वाला है उसको जो लोग देंगे, CDS का एग्जाम जो लोग देंगे नवंबर के महीने में, CAPF का एग्जाम जो अगले साल होगा उसको जो लोग देंगे, या फिर BANK का एग्जाम देंगे, तो उन सभी कैंडिडेट के लिए ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पोर्शन साइंस का, और इससे हर साल हर पेपर में एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो देखिए, आप अपना एक क्वेश्चन पक्का कर लीजिए यहाँ से। इस वीडियो को बड़े ही आराम से देखिएगा, बड़े ही फोकस के साथ देखिएगा, और आपको कभी भी अब आपका हार्मोन से रिलेटेड क्वेश्चन कभी नहीं छूटेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात करते हैं हार्मोन है क्या। तो देखिए, हार्मोन रासायनिक पदार्थ होते हैं जो जीवों को की गतिविधियों को समन्वय करते हैं और विकास भी कराते हैं, ठीक है। मतलब जो एनिमल है या जो ह्यूमन बीइंग है उनके जो भी डे टू डे जो लाइफ है उनके सभी एक्टिविटीज को कंट्रोल करते हैं और उनका जो डेवलपमेंट भी करते हैं, ठीक है। और देखिए, वे अंतःस्रावी ग्रंथियों के माध्यम से हमारे शरीर में विशेष ऊतकों द्वारा स्रावित होते हैं। विभिन्न हार्मोन का शरीर के आकार पर अलग अलग प्रभाव पड़ता है, ठीक है। मतलब हर हार्मोन का हमारे शरीर पर अलग अलग प्रभाव पड़ता है, ठीक। कुछ हार्मोन एक प्रक्रिया को शुरू या बंद करने के लिए तेजी से काम करते हैं और कुछ अपने कार्य को पूरा करने के लिए काफी समय लगातार कार्य करते हैं, ठीक है। तो कुछ हार्मोन क्या करते हैं, एट the instant तुरंत काम करते हैं, कुछ हार्मोन धीरे धीरे आराम से काम करते हैं, ठीक है, और हमेशा कार्य करते रहते हैं। तो देखिए, ये जो हार्मोन है ये हमारे शरीर में क्या क्या करते हैं। तो देखिए, ये हमारे शरीर के विकास के लिए, यौन क्रिया के लिए, प्रजनन, मेटाबॉलिज्म आदि में सहायता करते हैं, ठीक है। जब ये हार्मोन अधिक या कम मात्रा में स्रावित होते हैं, मतलब कम मात्रा में निकलते हैं हमारे शरीर में, तो शरीर में क्या क्या प्रभाव पड़ते हैं उसके बारे में भी मैं डिस्कस इसी वीडियो में करूंगा, ठीक है। तो देखिए, आप अच्छे से वीडियो को देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, ये एक पिक है जिसमें मैंने महत्वपूर्ण हार्मोन और उनके कार्य के लिए डाली है। तो देखिए, इसके बारे में अभी वीडियो जब खत्म हो जाएगा तो आप इसको अच्छे से गौर करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कौन कौन से हार्मोन है। तो देखिए, जो सबसे पहला हार्मोन है उसका नाम है थायराइड हार्मोन।
तो देखिए ये जो है ये दो तरीके के होते हैं, ठीक है। कौन से? थायराइड हार्मोन। पहला जो नाम है उसका नाम है ट्रायोडोथायरोनिन, ठीक है, इसको T3 के नाम से जाना जाता है। और दूसरा जो क्या है, थायरोक्सिन, इसको T4 के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये जो हार्मोन है ये कहाँ से निकलता है? थायराइड ग्रंथि से निकलता है, ठीक, थायराइड हार्मोन। तो ये कितने तरीके के होते हैं? दो तरीके के होते हैं, मैंने पहले ही बता दिया। चलिए ये क्या करता है, हमारे शरीर के मेटाबॉलिज्म मतलब खाना को जो पचाना या जो एनर्जी को एब्जॉर्ब करना, ठीक है, खाना खाने के बाद नियंत्रित करने में मदद करता है। साथ ही ये हार्मोन वजन को नियंत्रित करता है, मतलब हमारे जो शरीर का जो वेट है उसको भी ये क्या करता है, कंट्रोल करता है। तो देखिए इससे मैंने यहाँ पे लिखा ऊर्जा स्तर। तो देखिए जब खाना जो हम खाते हैं, जब खाना जब पचता है, जब हम लोग उसकी जो एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं तो क्या मिलता है हमको? एनर्जी मिलता है। तो हमारे शरीर का जो ऊर्जा स्तर वो कितना रहेगा, हमारे शरीर का जो इंटरनल टेम्परेचर मतलब आंतरिक शरीर का जो तापमान है वो क्या रहेगा, हमारे स्किन के लिए, बाल आदि के लिए काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट हार्मोन कौन सा है। तो जो अगला जो हार्मोन है उसका नाम है <clears throat> insulin, ठीक है। और ये हार्मोन कहाँ से निकलता है? अग्राशय ग्रंथि, जिसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, पैंक्रियाटिक ग्लैंड, ठीक है, पैंक्रियाज। देखिए आप ये पिक है पैंक्रियाज की, तो कहाँ से निकला देखिए इंसुलिन, ठीक है। और ये जो है अग्राशय ग्रंथि के द्वारा के पीछे पेट में पाई जाती, कौन क्या चीज? अग्राशय ग्रंथि। ये खाना खाने को आसानी से पचाने के लिए हार्मोन है, ठीक है। ये मतलब खाने को पचाने के लिए हार्मोन है। और जो भी एंजाइम जो हमारे शरीर में जो निकलते हैं उनको क्या करता है वो, ये हार्मोन उनको निकालता है, ठीक है, जिससे हमारा जो खाना है वो काफ़ी अच्छे से पच सके। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है। हमारे शरीर के ऊर्जा के लिए भोजन में पाए जाने वाले कार्बोहाइड्रेट से ग्लूकोज या शुगर का इस्तेमाल करती है, ठीक है। तो किसका इस्तेमाल करती है? कार्बोहाइड्रेट से हम क्या लेते हैं? ग्लूकोज लेते हैं, ठीक है। भविष्य के उपयोग के लिए ग्लूकोज को स्टोर करने में ये हार्मोन इंसुलिन क्या करता है? मदद करता है। यह ब्लड शुगर के लेवल को भी कंट्रोल करता है, ठीक है। तो देखिए जिसको शुगर हो जाता है, जिसको आप डायबिटीज बोलते हैं, मधुमेह, तो जिनके शरीर में इंसुलिन नहीं बनता है उन्हीं को होता है ये। अगर ब्लड शुगर का लेवल ज़्यादा हो जाता है तो उसको बोलते हैं हाइपरग्लिसीमिया, ठीक है। अगर कम हो जाता है तो बोलते हैं हाइपोग्लिसेमिया, ठीक है। अच्छा, मधुमेह या डायबिटीज ये इंसुलिन नामक रसायन की कमी से ही होता है, ठीक है, जिसका जो हमारे शरीर के पैंक्रियाज या अग्राशय द्वारा निकलता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट हार्मोन कौन सा है।
अगला जो हार्मोन है उसका नाम है एस्ट्रोजन, ठीक है। यह एक महिला सेक्स हार्मोन है जो कि अंडाशय, जिसको हम बोलते हैं ओवम, ठीक है इंग्लिश में, द्वारा उत्पन्न होता है। यह भी वसा कोशिकाओं या अधिवृक्क ग्रंथियों द्वारा निर्मित होता है, ठीक है। तो कौन सी ग्रंथि द्वारा? वसा कोशिकाएं और अधिवृक्क ग्रंथि द्वारा। यह प्रजनन, मासिक धर्म चक्र, रजोनिवृत्त, जो मेनोपॉज होता है, मेनोपॉज क्या होता है? जब औरतों का पीरियड जब आना बंद हो जाता है, जब बूढ़ी हो जाती है वो। आगे देखिए, सॉरी, उसके लिए क्या होता है, ये जिम्मेदार होता है। और ये महिला शरीर में जब एस्ट्रोजन ज़्यादा स्रावित होता है तो उनको ब्रेस्ट कैंसर, गर्भाशय कैंसर, अवसाद मतलब डिप्रेशन, मनोदशा आदि का खतरा बढ़ जाता है। जब ये शरीर में क्या होता है, ज़्यादा निकलने लगता है, ठीक है। तो अगर ज़्यादा निकले तब भी खतरनाक है। और जब ये महिलाओं के शरीर में जब कम हो जाता है तो क्या होता है, मुहासे होंगे, ठीक है, त्वचा पे घाव हो जाएंगे, हल्की त्वचा हो जाएगी, बाल उनके जो है झड़ने लगेंगे, ठीक है। तो आदि की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। किस हार्मोन के द्वारा? एस्ट्रोजन के द्वारा। चलिए अगला जो हार्मोन उसका नाम है प्रोजेस्ट्रोन। तो देखिए ये प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन ये भी अंडाशय नाल, जब एक तो नाल देखिए, नाल क्या होता है, जब नाभि के पास जहाँ से जब कोई बच्चा जब किसी महिला के पेट में रहता है, जहाँ से वो अपना खाना ग्रहण करता है वही होता है, ठीक है। जब बच्चा पैदा हो जाता है उसको काट दिया जाता है, तो वहां से ये निकलता है, ठीक है, अधिवृक्क ग्रंथि द्वारा। यह शरीर में विभिन्न कार्यों को उत्तेजित और नियंत्रित करने का कार्य करता है। यह गर्भावस्था बनाए रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। यह शरीर को गर्भधारण के लिए तैयार करने और मासिक चक्र को नियंत्रित करने में मदद करता है। जब गर्भावस्था नहीं होती है तो प्रोजेस्ट्रोन का स्तर क्या होता है, कम हो जाता है, ड्रॉप कर जाता है, ठीक है, और मासिक धर्म चक्र होता है। यह यौन इच्छा में भी एक भूमिका निभाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला जो नेक्स्ट हार्मोन है उसका क्या नाम है। तो नेक्स्ट हार्मोन का नाम है प्रोलैक्टिन। यह एक बच्चे के जन्म के बाद स्तनपान कराने के लिए एक हार्मोन महिलाओं में पाया जाता है, ठीक है। और कहाँ से निकलता है? पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा, ठीक है, मतलब पिट्यूटरी ग्रंथि द्वारा रिलीज होता है, जिससे महिला स्तनपान कराने में सक्षम हो पाती है। गर्भावस्था के दौरान प्रोलैक्टिन हार्मोन के स्तर में वृद्धि हो जाती है, अर्थात यह फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है, ये आप देख सकते हो इंग्लिश में भी मैंने लिख दिया फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन FSH, और गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन GnRH द्वारा प्रजनन क्षमता में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो देखिए इतना डिटेल याद करने की जरूरत नहीं, बस आप ये याद कर सकते हो प्रोलैक्टिन हार्मोन किस काम में आता है, तो वो जो है स्तनपान जो महिला कराती है उसके लिए है। अगला जो हार्मोन है वो है टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। तो ये एक पुरुष सेक्स हार्मोन है।
यह एक एनाबोलिक स्टेरॉइड है, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये पूछ सकते हैं एग्जाम में, जो शरीर की मांसपेशियों के निर्माण में मदद करता है, ठीक है। पुरुषों में यह पुरुष प्रजनन ऊतकों, टेस्टिस और प्रोस्टेट के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह माध्यमिक यौन विशेषताओं का बढ़ावा देता है, जैसे कि मांसपेशियों और हड्डियों का शरीर में वृद्धि होना, शरीर में बालों की वृद्धि होना, ठीक है। अगर टेस्टोस्टेरोन पुरुषों में अपर्याप्त मात्रा में उत्पन्न होता है तो हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, ठीक है, सहित कई प्रकार की असामान्यताएं शरीर में आ जाती हैं। तो देखिए मैं बताता हूं कौन कौन से असामान्यताएं हैं, कौन कौन से डिफरेंस आ जाती हैं शरीर में। तो देखिए ये एक पर्सन है जिसके अंदर जो हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन वो उसकी कमी है, और ये वह पर्सन है जिसके अंदर वो भरपूर मात्रा में है। तो देखिए ये जो पर्सन ये डिप्रेस रहेगा और ये कॉन्फिडेंट रहेगा, ठीक है। इसका जो है दिमाग कम काम करेगा, अल्जाइमर डिजीज से पीड़ित रहेगा, मतलब चीज़ों को भूलने लगेगा, और इसका जो माइंड काफ़ी शार्प रहेगा। और इसका जो शरीर है ये क्या कैसा थुलथुल, मतलब फूला हुआ शरीर, और इसका जो शरीर है वो क्या रहेगा, मस्कुलर शरीर रहेगा। इसका जो हार्ट है ये भी काफ़ी ज़्यादा वीक रहेगा और इसका जो हार्ट है वो स्ट्रांग हार्ट रहेगा, ठीक है। तो देखिए इन और इस पर्सन जिसके अंदर ये काफ़ी अच्छे मात्रा में उसका जो बोन है वो काफ़ी स्ट्रांग रहेगा, उसके अंदर एनर्जी भी काफ़ी ज़्यादा रहेगी। तो फ्रेंड्स ये जो है मैंने डिफरेंस बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। आप वीडियो को पॉज करके इसको पढ़ भी सकते हैं अच्छे से और अपने दिमाग में उतार सकते हैं। अगला जो हार्मोन है उसका नाम है सेरोटोनिन, ठीक है। यह एक मनोदशा बढ़ाने वाला प्रभावी हार्मोन है। इसे नेचर्स फील गुड केमिकल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, मैंने इसीलिए इसको रेड कलर से लिख भी दिया है, के रूप में भी जाना जाता है इसको, ठीक है। यह सीखने और स्मृति के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, कि मतलब ये किसमें मदद करता है, हमें अगर कोई चीज़ सीखनी है या फिर हमारा जो याददाश्त है उससे इसका रिलेशन है। नींद के विनियमित करने के लिए, पाचन, मूड को नियंत्रित करने के लिए उसमें ये सेरोटोनिन नाम का हार्मोन काम आता है। यूं कहें तो सेरोटोनिन दिमाग और शरीर दोनों एक न्यूरोट्रांसमीटर और एक हार्मोन के रूप में कार्य करता है, मतलब एक न्यूरोट्रांसमीटर और एक हार्मोन दोनों के रूप में काम करता है, ठीक है। सेरोटोनिन उत्पादन मेटाबोलाइजेशन या अमीनो एसिड के टूटने की एक आंतरिक जैव रासायनिक प्रक्रिया है, ठीक है। तो आपसे पूछ सकते हैं सेरोटोनिन क्या है, तो ये क्या है, अमीनो एसिड जब टूटती है, अमीनो एसिड क्या है, प्रोटीन है, ठीक है, तो उसी का प्रक्रिया है, प्रोटीन पाया जाता है। आगे देखते हैं, शरीर में सेरोटोनिन के असंतुलन के कारण मनोदशा या तनाव स्तर की विनियमित करने के लिए मस्तिष्क पर्याप्त हार्मोन उत्पन्न नहीं कर पाता है, ठीक है। सेरोटोनिन कम मात्रा में उत्पन्न होने से शरीर में अवसाद मतलब क्या बोल डिप्रेशन, माइग्रेन वाली बीमारी, वजन बढ़ना, अनिद्रा, कार्बोहाइड्रेट की भूख आदि हो सकती है, ठीक है। इसके विपरीत जब शरीर में सेरोटोनिन का स्तर अधिक हो तो भ्रम की स्थिति हो जाती, बेहोश हो जाता आदमी, ठीक है। तो मतलब ना ही ज़्यादा होना चाहिए ना ही कम, एक मॉडरेट होना चाहिए इसका जो क्वांटिटी है शरीर में। अगला जो हार्मोन है उसका नाम है कॉर्टिसोल, ठीक है। तो यह एक अधिवृक्क ग्रंथि द्वारा निकलता है यह हार्मोन, ठीक। किस ग्रंथि द्वारा? अधिवृक्क ग्रंथि द्वारा, ठीक है। यह आपको स्वस्थ और ऊर्जावान रहने में मदद करता है। इसकी मुख्य भूमिका शारीरिक और मानसिक तनाव को नियंत्रित करना है। खतरे की स्थिति में यह हृदय की दर को बढ़ा देता है, मतलब हार्ट रेट बढ़ा देता है, बीपी, श्वसन आदि को बढ़ाता है, ठीक है। बीपी बढ़ा देता है, हम जो सांस लेते हैं वो काफी ज्यादा बढ़ा देता है, ठीक है। तनावपूर्ण समय में शरीर में कॉर्टिसोल रिलीज होता है ताकि इस स्थिति को हम, मतलब उस जो सिचुएशन उसको हम फेस कर सकें, ठीक है, मतलब उससे हम लोग निकल सकें। शरीर में जब कॉर्टिसोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो हमको अल्सर का खतरा बढ़ जाता है, हाई बीपी का खतरा बढ़ जाता है, चिंता मतलब डिप्रेशन होने लगता है, कोलेस्ट्रॉल भी हमारा बढ़ जाता है, ठीक है। इसी प्रकार शरीर में कॉर्टिसोल जब कम हो जाता है तो क्या होता है, हमको शराब पीने की आदत लग जाती है। तो इसका मतलब ये नहीं कि जो लोग शराब पीते हैं तो वो बहाना करने लगे कि हाँ हमारे शरीर में कॉर्टिसोल बढ़ गया है। उसका देखिए क्रोनिक थकान सिंड्रोम का कारण भी यही कॉर्टिसोल ही है। तो आप देख सकते हो ये एक पिक्चर है जो कि कॉर्टिसोल से रिलेटेड है, कॉर्टिसोल हार्मोन से। तो देखिए ये जब कुछ देर के लिए होता है, शॉर्ट टर्म स्ट्रेस में ये क्या करता है, हमारे हार्ट रेट को बढ़ा देता है, हमारे बीपी को बढ़ा देता है और ग्लाइकोजन को क्या करता है, ग्लूकोज में कन्वर्ट करके एनर्जी को रिलीज करता है, ठीक है। और डायलेशन करता है किसका, ब्रोंकियोल्स का। Changes in blood flow pattern leading to decreased digestive system activity and reduced urine output, मतलब हमारे पेशाब में कमी लाता है और इंक्रीज कर देता है मेटाबॉलिक रेट को। ये जब लॉन्ग टर्म स्ट्रेस रहता है, मतलब हमको काफ़ी ज़्यादा समय से टेंशन रहती है, तो क्या करता है, retention of sodium and water by kidneys, increase blood volume and blood pressure, मतलब हमारे ब्लड का वॉल्यूम और ब्लड का प्रेशर जो है बीपी, उस दोनों को बढ़ा देता है। Protein and fats converted to glucose of broken down for energy, मतलब प्रोटीन और फैट को ग्लूकोज में कन्वर्ट करके एनर्जी पैदा करता है उससे, और ब्लड ग्लूकोज को बढ़ाता है और इम्यून सिस्टम को कम कर देता है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला जो हार्मोन है उसका नाम है एड्रेनालाइन, ठीक है। क्या नाम है? एड्रेनालाइन। अगला जो हार्मोन उसका नाम है एड्रेनालाइन। तो एड्रेनालाइन एड्रेनालाइन हार्मोन जो है अधिवृक्क ग्रंथि द्वारा मेडुला के साथ साथ केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के न्यूरॉन्स में निकलता है, ठीक है। तो मेडुला जानते होंगे आप कहाँ पाया जाता है, मेडुला हमारे दिमाग में पाया जाता है, ठीक है, मेडुला ऑब्लोंगेटा कहते हैं इसको। यह एक आपातकालीन हार्मोन के रूप में भी जाना जाता है इसको, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, किसको, एड्रेनालिन को, क्योंकि यह त्वरित मतलब तुरंत प्रक्रिया की शुरुआत करता है, जिससे व्यक्ति को सोचने और तनाव से लड़ने की में मदद मिलती है। यह मेटाबॉलिज्म की दर को बढ़ा देता है, हृदय और मस्तिष्क में जाने वाले रक्त के वाहिकाओं को फैलाव करता है, ठीक है। मतलब हमारे हार्ट और हमारे दिमाग में जो भी ब्लड जाता है उसको क्या, उसका स्तर ये क्या करता है, बढ़ा देता है। तनावपूर्ण स्थिति के दौरान एड्रेनालाइन क्या करता है, रक्त में रिलीज हो जाता है, ठीक है। और एक अच्छी प्रतिक्रिया को बनाने के लिए अंगों में आवेगों को भेजता है। यूं कहें तो तनावपूर्ण स्थिति में निर्णय लेने या रिएक्ट करने में मदद करता है ये हार्मोन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला हार्मोन कौन सा है। तो देखिए अगला जो हार्मोन है उसका नाम है वृद्धि हार्मोन या ग्रोथ हार्मोन के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये जो है सोमाटोट्रोपिन हार्मोन के रूप में भी इसको जाना जाता है। किस नाम से, सोमाटोट्रोपिन। तो आपसे पूछ सकते हैं ग्रोथ हार्मोन का और क्या नाम है, तो आप कहेंगे सोमाटोट्रोपिन। यह हम एक 190 अमीनो एसिड वाला एक प्रोटीन हार्मोन है, ठीक है। मतलब ये जो बनता है किससे बनता है, 190 अमीनो एसिड के कॉम्बिनेशन से। और ये जिसे अग्रिम पिट्यूटरी में सोमाट्रोप्स नामक कोशिकाओं द्वारा ये क्या होता है, निकलता है। अब देखिए यह विकास कोशिका प्रजनन, सेल उत्थान और मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देता है। मतलब हमारे शरीर में विकास में, डेवलपमेंट में, प्रजनन में और मेटाबॉलिज्म में मदद करता है, ठीक है। यह मानव विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो फ्रेंड्स ये था पूरा कंप्लीट डिस्कशन, सभी हार्मोन का मैंने डिस्कशन कर दिया है जो भी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 आप इसको लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि देखिए काफ़ी टाइम लगा मुझको ये बनाने में, क्योंकि मुझे सब कुछ हिंदी में टाइप करना पड़ा। और देखिए बाकी आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि मैं और भी जो भी वीडियोज बनाऊंगा तो आपको उसका जो है नोटिफिकेशन मिल जाए। और आप बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा और आप इस वीडियो को शेयर भी जरूर करिएगा। और देखिए अगर आपको वीडियो पसंद ना आई हो तो आप जो है क्या कर सकते हैं, डिसलाइक कर सकते हैं। और कमेंट सेक्शन जरूर बताइएगा कि आपने इस वीडियो को डिसलाइक क्यों किया। तो देखिए ये है अंत मेरे वीडियो का। आशा करता हूँ आपको ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो thank you friends and God bless you all. हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आपको नेशनल पार्क से रिलेटेड कोई वीडियो देखना है तो मेरे चैनल पे पड़ा हुआ है, आप उसको भी देख सकते हैं। और अपना जो नेशनल पार्क का पोर्शन है आप उसे भी अच्छे से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो once again thank you friends.